नमस्कार प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आपको मालूम होगा, सिर्फ एक दिन बचा है एसएससी जीडी पेपर को शुरू होने में और आपके पास तैयारी के लिए एक दिन का वक्त है। तो जी जान लगा दीजिए लास्ट दिन में, और बिल्कुल ऐसा पेपर ही आएगा जो पेपर आपको करवाने वाला हूं इस वीडियो में। अगर सिलेक्शन पक्का करना है जीडी में तो इस वीडियो को पूरा देखकर जाइएगा, वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि यही पेपर आएगा आपके जीडी एग्जाम में। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुके हैं। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, एक उच्च पर्वत दर्रा रोहतांग दर्रा कहाँ पर स्थित है? देखिए, उच्च पर्वत दर्रा जो रोहतांग दर्रा है ना, ये आपका हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुश्ताक अहमद का उपनाम क्या है? Nick name of Mushtaq Ahmad is Musi. देखिए, मुश्ताक अहमद का उपनाम मूसी है। ऑप्शन थ्री राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश में पद्मा नदी बहती है? देखिए, पद्मा नदी जो है ना, ये बांग्लादेश में बहती है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जो है ना सिंधु घाटी का बंदरगाह शहर नहीं है? सिंधु घाटी का बंदरगाह शहर नहीं है, ये बताना है। तो धोलावीरा जो है ना, ये दोस्तों सिंधु घाटी का बंदरगाह नहीं, शहर नहीं है। ऑप्शन थ्री राइट आंसर होगा। वहीं बात करें सुत कागेंडोर और बालाकोट और कुंतसी, ये तीनों ही जो है ना, ये सिंधु घाटी बंदरगाह के शहर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत में सबसे समृद्ध मोनोजाइट जमा है? देखिए, भारत में जो सबसे समृद्ध मोनोजाइट जो है ना, ये केरल राज्य में जमा है। ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंपारण में महात्मा गांधी से मिलने वाले किसान का नाम क्या था? चंपारण में महात्मा गांधी से मिलने वाले किसान का नाम है राजकुमार शुक्ला। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन महमूद गजनवी के दरबारी कवि थे? महमूद गजनवी के दरबारी कवि फिरदौसी थे। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन फोर होगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तटों को किसके नाम से जाना जाता है? तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तटों को जो है ना कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुहम्मद गोरी की मृत्यु कब हुई थी? When did Muhammad Ghori die? देखिए, मुहम्मद गोरी की मृत्यु सन 1206 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन, खुदाई खिदमतगार की स्थापना किसने की थी? Who founded Khudai Khidmatgar? Khudai Khidmatgar की स्थापना खान अब्दुल गफ्फार खान ने की थी। ऑप्शन फोर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। अगला क्वेश्चन है, शरावती नदी निम्न में से किस झरने के रूप में गिरती है? शरावती नदी गरसोपा झरने के रूप में गिरती है। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहरीन की राजधानी क्या है? What is the capital of Bahrain? Bahrain की राजधानी है मनामा। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन वन हो जाएगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृह जातक के लेखक कौन थे? देखिए वृह जातक के लेखक थे वाराह मिहिर। वाराह मिहिर जो है ना, ये वृह जातक के लेखक थे। ऑप्शन वन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय नदी में से कौन सी नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती? देखिए गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये तीनों ही भारतीय जो नदी है ना, ये डेल्टा का निर्माण करती हैं। तापी नदी नहीं करती है, तो राइट आंसर ऑप्शन वन हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विकास दर का संबंध निम्न में से किस अवधि से है? हिंदू विकास दर का संबंध जो है ना, ये उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले की अवधि से है, तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन टू होगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिकनगुनिया किस वायरस से होता है? देखिए चिकनगुनिया जो है ना, ये किसके कारण से होता है, सॉरी, तो ये आपका वायरस से होता है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? Which is the shortest national highway of India? Bharat का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है N H forty seven A. Option one right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस राज्य में लेपचा जनजाति पाई जाती है? लेपचा जनजाति ये आपका सिक्किम राज्य में पाई जाती है। ऑप्शन फोर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यादगीर, बीदर और गदग जिले जो है ना वो किस राज्य में है? यादगीर, बीदर और गदग की बात करें तो ये कर्नाटक राज्य में स्थित जिले हैं। ऑप्शन फोर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है ना वो पूरा होने से पहले लोकसभा को भंग कर सकते हैं किसकी सलाह पर? भारत के राष्ट्रपति जो है ना, देखिए प्रधानमंत्री की सलाह पर कार्यकाल पूरा होने से पहले लोकसभा को भंग कर सकते हैं। ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का जन्म किस वर्ष हुआ था? In which year was Mahatma Gandhi born? देखिए महात्मा गांधी का जन्म पोरबंदर गुजरात में अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन टू राइट आंसर हो जाएगा, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष में हुआ था? देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड अमृतसर पंजाब में तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। ऑप्शन थ्री राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन महात्मा गांधी की पत्नी थी? महात्मा गांधी की पत्नी का नाम था कस्तूरबा गांधी। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन महाद्वीपों की सीमा को छूने वाले समुद्र का नाम बताइए। तीन महाद्वीपों की सीमा को छूने वाले समुद्र का नाम है भूमध्य सागर। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन एक बंदरगाह है विहीन देश नहीं है? देखिए विहीन बंदरगाह है विहीन देश नहीं है ये बताना है। तो मैं आपको बता देता हूँ, कंबोडिया, थाईलैंड, वियतनाम ये तीनों ही बंदरगाह विहीन देश हैं। और यहाँ पे जो है ना विहीन देश है वो है आपका Laos. Option two right answer होगा। और जो कंबोडिया, थाईलैंड और वियतनाम है ना ये बंदरगाह विहीन देश नहीं है, लाओस है। तो ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में शून्य बेस बजट का प्रयोग पहली बार किस वर्ष में किया गया था? भारत में शून्य बेस बजट का प्रयोग पहली बार 1987 वर्ष उन्नीस सौ सतासी में किया गया था। ऑप्शन थ्री राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार केरल का लिंगानुपात कितना है? जनगणना 2011 के अनुसार केरल का जो लिंगानुपात है वो एक हज़ार चौरासी है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शहर भगवान के निवास के रूप में जाना जाता है? देखिए भगवान के निवास के रूप में जो है ना प्रयागराज जाना जाता है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पर दिन और रात के चक्कर का क्या कारण होता है? पृथ्वी पर दिन और रात के चक्कर का कारण होता है रोटेशन यानी कि घूर्णन। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकृति के संरक्षण का अंतर्राष्ट्रीय संघ का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? प्रकृति के संरक्षण का अंतर्राष्ट्रीय संघ का जो मुख्यालय है ये ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इनमें से किन इनमें से किस बंदरगाहों को न्यू मंगलोर पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है? देखिए जो न्यू मंगलोर पोर्ट के नाम से जो है ना वो पानम्बूर बंदरगाह को जाना जाता है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरावती नदी निम्न में से किस झरने के रूप में गिरती है? ये क्वेश्चन अपने कर चुके हैं, गरसोपा झरने के रूप में। Option two is the right answer. Next question है, मोहम्मद गोरी का जो पहला आक्रमण है ना वो किस सन में हुआ था जब उसने सुल्तान पर हमला किया था? मोहम्मद गोरी का जो पहला आक्रमण हुआ था वो ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ था जब उसने सुल्तान पर हमला किया था, सॉरी मुल्तान पर। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार क्षेत्राधिकार किस उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है? अंडमान और निकोबार का जो क्षेत्राधिकार है वो दोस्तों कलकत्ता उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है ना वो किस सन में अपनाई गई है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कणाद दर्शन शास्त्र ने किस स्कूल के संस्थापक हैं? कणाद दर्शन शास्त्र जो है ना ये वैशेषिक स्कूल के संस्थापक हैं। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ व्यायाम इंद्रधनुष नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास किया है? तो ये किया है यूनाइटेड किंगडम के साथ। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करने वाला निर्वाचन मंडल जो है ना वो किसके द्वारा बनता है? भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करने वाला जो निर्वाचन मंडल होता है वो संसद और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य के द्वारा मिलकर बनता है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है? देखिए, दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे, कालका शिमला रेलवे और नीलगिरी पर्वत रेलवे, ये तीनों ही जो है ना वो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में शामिल हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों के रूप में काम करती है? तो ये करती है अग्न्याशय ग्रंथि, ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं हिमालय हिमालय का एक हिस्सा है जो किस नदियों के बीच में स्थित है? कुमाऊं हिमालय हिमालय का एक हिस्सा है जो कि सतलुज नदी और काली नदी के नदियों के बीच में स्थित है। ऑप्शन टू राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस भारतीय कंपनी का नाम बताइए जिसने पहली बार भारतीय शेयर बाजार में आठ लाख करोड़ रुपए के बाजार पूंजीकरण को छू लिया है। तो यह है रिलायंस इंडस्ट्रीज। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्षांश क्या होता है? अक्षांश जो है ना ये दोस्तों समांतर रेखा को कहा जाता है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लेख में मौलिक कर्तव्यों को सूचीबद्ध किया गया है और यह किस देश से लिया गया है? तो देखिए दोस्तों, ये किया गया है अनुच्छेद इक्यावन ए में सूचीबद्ध इसे किया गया है और यह सोवियत संघ से, सोवियत संघ देश से लिया गया है। ऑप्शन वन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा प्रताप सागर परियोजना किस राज्य की संयुक्त परियोजना है? राणा प्रताप सागर परियोजना जो है ना ये मध्य प्रदेश और राजस्थान राज्य की संयुक्त परियोजना है। ऑप्शन फोर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को पद से कौन हटा सकता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को विशेष बहुमत द्वारा पारित संसद के प्रस्ताव से राष्ट्रपति हटा सकता है। ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन है ये, और ये है आज का होमवर्क क्वेश्चन। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में मनोनीत सदस्यों की संख्या बताइए। इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।